नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए BSc agriculture 5themester का Geo informatics and nanotechnology का जो पेपर हुआ है, इस पेपर का सबसे सटीक आंसर की लाया हूँ। तो आइए फटाफट से आंसर मिला लेते हैं। दोस्तों, आज की हमारी बुकलेट सीरीज है, ये डी है, तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। और दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको आपके पेपर संबंधित नोट्स और पेपर का सबसे सटीक सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाता है। और दोस्तों, आपको आगे भी हमारे चैनल पर आगे आने वाले सेमेस्टर के बारे में पेपर कब होगा, पेपर का पैटर्न क्या होगा आदि सभी अपडेट मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न था कि निम्नलिखित में से एक छवि विश्लेषण में नहीं प्रयुक्त होता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संरचना। अगला प्रश्न है कि छवि उन्नतीकरण में पिक्सल मान की सीमा होती है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जीरो से दो सौ पचपन। अगला प्रश्न है कि जीपीएस को समझते हैं, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, विश्वव्यापी नियामक निर्धारित प्रणाली। दोस्तों, वीडियो को सभी 5themester के छात्रों के साथ शेयर जरूर करिएगा। अगला प्रश्न है कि मॉडलिंग एक सिमुलेशन सिद्धांत प्रतिपादित किया था, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जेडलर ने। अगला प्रश्न है कि विश्वव्यापी नियामक निर्धारण प्रणाली में उपग्रह के एक साथ कार्य करते हैं, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी सही है, चौबीस। अगला प्रश्न है कि जीपीएस का कार्य है, तो जीपीएस का कार्य है वो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि ग्रिड मृदा नमूना में सहायक है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उर्वरक अनुप्रयोग। अगला प्रश्न है कि परिशुद्ध खेती में शामिल किए जाते हैं, तो इसमें भी ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि भारत में कृषि के अनुसंधान एवं विकास के लिए कुल जीडीपी का केवल भाग खर्च किया जाता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जीरो दशमलव तीन प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि N A V V S T A R Navstar G P S विकसित किया है, तो इसमें जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें यू एस ए उन्नीस सौ तिहत्तर ने। अगला प्रश्न है कि टी एस आर मृदा परीक्षण प्रणाली विकसित की है, तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, राममूर्ति ने। अगला प्रश्न है कि मृदा परीक्षण फसल प्रतिक्रिया सिद्धांत में शामिल है, तो दोस्तों इसमें जो आंसर होगा वो होगा option number D, correct answer होगा। अगला प्रश्न है कि लीफ कर्ल कलर चार्ट की कमी पहचानने में प्रयुक्त होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, नत्रजन। अगला प्रश्न है नैनो शब्द किस भाषा से संबंधित है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, ग्रीक। अगला प्रश्न है कि नैनो कण का गुण है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि जी I S का मतलब है, तो जी I S का मतलब होता है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, भौगोलिक सूचना प्रणाली, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है जी I S में किस प्रकार का डाटा इस्तेमाल किया जाता है, तो इसमें स्थानिक डाटा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है निम्नलिखित कथनों में कौन जी आई ए उपयोग क्षमता के लिए सत्य है? तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी सही है, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, स्थानिक आंकड़ा प्रतिनिधित्व करते हैं, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, स्थानिक मान का, स्थितिक मान का। अगला प्रश्न है कि स्थानीय भौगोलिक क्षेत्र उदाहरण है, तो ये जो है इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला है इक्कीस नंबर की क्षेत्र ताप होता है, तो दोस्तों इसका जो है क्षेत्र होता है, इसका करेक्ट आंसर हमें नहीं मिला है, तो आप लोग को पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला है बाईस नंबर, मृदा वर्गीकरण उदाहरण है, तो मृदा वर्गीकरण जो है ये उदाहरण है सतत एवं असतत क्षेत्र का। अगला प्रश्न है तेईस नंबर की एस डी I है, तो एस डी I जो है ये एक स्थानिक डेटा इंटरफेस होता है। अगला प्रश्न है कि डी बी एम एस कहाँ स्थित है, तो डी का मतलब है, तो डी बी एम एस का मतलब होता है डेटाबेस प्रबंधन तंत्र, ऑप्शन नंबर इसका ए सही होगा। अगला प्रश्न है जी I S आंकड़ों को एकत्र एवं विश्लेषित करता है, तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है जी I S किस स्थान के आगामी समन्वय को प्रस्तुत करते हैं, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ये बी सही होगा, तीन। अगला प्रश्न है जी I S को खोजा गया था, तो जी I S को रोजर टॉल टॉमलिंसन द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में खोजा गया था, ऑप्शन नंबर ए सही होगा सत्ताईस का। अगला है अट्ठाईस नंबर, जी I S के जनक कहे जाते हैं, तो इसमें भी ऑप्शन नंबर सी सही होगा, रोजर टॉमलिंसन। अगला प्रश्न है आधुनिक जी I S तकनीक में किस प्रकार की सूचनाएं प्रयोग करते हैं, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा, अंकी। अगला प्रश्न है तीस नंबर, डिजिटलाइजेशन तकनीक में प्रोग्राम प्रयुक्त करते हैं, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ए सही होगा, सी ए डी। अगला प्रश्न है कि छवि को कैप्चर करने की प्रक्रिया को कहा जाता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है कि वायुयान की सहायता से उड़ता है, तो वायुयान की सहायता, वायुयान जो है एयर की सहायता से उड़ता है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर कि निम्नलिखित में से प्राकृतिक उपग्रह का उदाहरण है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही होगा, चंद्रमा। अगला प्रश्न है कि अंक अंकरूपण प्रकार है, तो अंकरूपण जो है इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, दो। अगला है जियो प्रोसेसिंग के कार्य हैं, तो जियो प्रोसेसिंग के कार्य ऑप्शन नंबर बी सही होगा, इसमें स्थानिक आंकड़ों का हेर फेर। अगला प्रश्न है कि तर्कसंगत डेटाबेस में शामिल है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, जीआईएस की सटीक सटीकता निर्भर करती है, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर कि स्थलाकृति नक्शा कहा जाता है, तो इसे जो है उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका।
अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर, हवाई फोटोग्राफी को यह भी कहा जाता है, तो इसे जो है हवाई चित्र एयर इमेजरी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका। अगला प्रश्न है चालीस नंबर कि हवाई अवलोक चित्र प्रणाली में हवाई चित्र लेने के साधन हैं, तो इसमें उपयुक्त तो सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है फोटोग्राफमिति फोटोग्रामिति को प्रतिपादित किया था, तो फोटोग्राफमिति को जो है एस लूसेदत्त ने प्रतिपादित किया था, ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका। अगला है बयालीस नंबर, भौगोलिक सूचना प्रणाली आंकड़ा प्रस्तुत करता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, भूमि क्षेत्र का। अगला है तिरालीस नंबर, बिट मैप छवि ग्रिड के रूप में प्रदर्शित करते हैं, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही होगा, आयताकार। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम भारतीय सुदूर संवेदन उपग्रह है, तो इसमें जो है I A I R S I first A है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है निम्नलिखित में से भौगोलिक सूचना प्रणाली का घटक नहीं है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, कंपाइलर। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर, भौगोलिक सूचना प्रणाली में सूचनाओं को किस रूप में प्रेषित एवं भंडारित किया जाता है, तो इसमें जो है लेयर ऑप्शन नंबर सी सही होगा, परत। अगला प्रश्न है कि प्रथम तस्वीर किस वर्ष उपयोग की गई, तो दोस्तों इसमें जो है करेक्ट आंसर नहीं मिला है। अग, अगला प्रश्न है कि संवेदकों को उनके ऊर्जा स्रोत के उपयोग के अनुसार विभाजित किया जाता है, तो इन्हें जो है दो प्रकार से विभाजित किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है कि नैनोमीटर प्रदर्शित करता है, तो नैनोमीटर जो है दस की घात माइनस नौ मीटर, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है तरंग दैर्ध्य को आमतौर पर ग्रीक भाषा में निम्न शब्द से प्रयोग किया जाता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ए सही होगा, लैम्डा। अगला प्रश्न है कि दृश्य स्पेक्ट्रम में निम्नलिखित रंगों में प्राथमिक रंग है, तो इसमें जो है उपयुक्त सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है बावन नंबर, निम्नलिखित में से किस तरंग दैर्ध्य का प्रयोग सुदूर संवेदन में नहीं किया जाता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, एक्सरे। अगला प्रश्न है कि तरंग दैर्ध्य है, तो तरंग दैर्ध्य जो है इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, 340 से 700 माइक्रोमीटर। अगला है कि दृश्य तरंग दैर्ध्य, अगला है भूस्थैतिक उपग्रह पृथ्वी से लगभग की ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही होगा, छत्तीस हज़ार किलोमीटर। अगला प्रश्न है कि संवेदक उपकरण का प्रयोग निम्नलिखित को बनाने में किया जाता है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, स्कैनिंग। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर कि निम्नलिखित में से एक हार्डवेयर घटक के उदाहरण के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर ए सही होगा, कीबोर्ड। अगला प्रश्न है सत्तावन नंबर, किस प्रकार के मानचित्र किसी विशेष सुविधाओं को समझा जा सकता है, तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, विषयागत मानचित्र। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से आंकड़ों का एकत्रीकरण, संग्रहण एवं बहाल करने की एक शक्तिशाली तकनीक है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है G I S, option number B सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उपज आकलन उपकरण को किस वर्ष किस वर्ष प्रयुक्त किया गया है? तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, 1990 में। अगला प्रश्न है, छवि का सूक्ष्म तत्व है। तो छवि का सूक्ष्म तत्व होता है पिक्सल, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है।